कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें एवं बेल आइकोन का बटन अवश्य दबादें नमस्कार दोस्तों आज हम आपकी मुलाकात करने जा रहे हैं फिल्म ठाकरे जो 25 जन्वरी को सिनेमा हौल्स में रिलीज होने जा रही है शिवसेना के संस्थापक, काल्टूनिस्ट और पॉलिटीशन बाला साथ ठाकरे के ओपर ये फिल्म बनी है और शिवसेना के ही सांसद संजेर राउत इस फिल्म को पेश कर रहे हैं उनकी बिटिया ने इस फिल्म का निर्मान किया है नवाज़ोदिन सिद्दकी इसमें बाला साथ ठाकरे की भूमिका में नजर में आएंगे और उनके साथ साथ अमरता राओ फिल्म अभिनेत्री वो बाला साथ की पतनी मीना ताई ठाकरे के रोल में नजर आएंगे आईर राजधानी के सिनोप्लेक्स में ये पूरी टीम यहां महमान थी और बहुत बेबाकी से बाद चीत हुई पत्रकारों ने खुब सवाल इनके उपर दागे तेकी नोग जोख हुई और संजेराउत और नवाजुदिन सिद्धिकी अमरताराउ ने बेबाकी से मीडिया के स संजेराउत रहेंगे और कहा रहेंगे संजे जी ये एक फिल्म है है बालासाब ठाकरे का नेतुरुत्वा व्यक्तित्व हमेशा कडः में के खड़ा रहा है इस देश की, कॉंट्रवर्सी हुई है, दो पहिलू हमेशर है उनके जीवन में, हमने कोशिच की है कि रियल बालासाथ ठाकरे जो लोगों को मालूम नहीं, उनका तो एक संगर्श रहा, उनकी जिंदगी का, एक बाय ठाकरे से लेकर बालासाथ ठाकरे तक, म को अब फिल्म देखने पड़े की पचिसा थोड़ा साम बताएं की इसमें, हमेशा बैलास रहा है, इसकी राजनीती में हो, महारास्ता में हो, जहां भी हो, जहां भी हो, जहां पर रहा है, जहां पर जिंदगी रहा हूँ, मुझे मालूम है, यह स्टोरी भी जब बनी थी, मैंने लिखी थी, तब मैंने यह कोशिश की है, यह बनासाप का एक बैलन्स करेक्टर वहां मैं पेंट कर सकता हूँ, अब बदल दीजिए, आप बदल दीजिए, पर्टिकल फिल्मों का बड़ा लंबा दौर चलने पड़ा है, तेमा को बताना चांदा है, यह तिन घंटे स इसे भी कम समय की फिल्म है, दो घंटा 20 मिनट की फिल्म है, और उनकी पूरी जिंदगी आपका सवाल बहुत अच्छा है, दो घंटे में हम नहीं करते हैं, लेकिन सिक्विल आ जाए, और नवाद भाई आपके लिए सवाल है कि जब आपको यह रोल आफर हुआ तो क्या फि है नहीं है, रहे है कि परिपरेशन जैसे मेंने बताया है कि बारा साप की जो शवशफित है वे यह रिम का ड्रीम हो सकता है, वर्ल mein आप दुनिया की कितना भी ग्रेट अर्ली जो उर्ल का वो बारा साप का रॉल ज्रूर करने चाहेगा और मैं खुश्किसमत ह 지원 हूँ, राव साफ ने दिया, मुझे ओफर किया और यह एक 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 अपोर्चुनिटी होती है जब एक्टर के सामने इतना चैलेंजिंग रूल आता है ऐसा इत्फाक नहीं हुआ है, मेरी किसमत ऐसी नहीं थी कि बाड़ा साफ से उस वख तो मुलाकात हो सके कि मैं उस अपर इस ट्रगल ही कर रहा था, मैं मैं गया था महां पर मुंबई और उसके बाद तो काफी टाइम मैं साफ कोई लग मेरा नहीं रहा कि मैंन से लगाता है का काम होता है कि मुझे जी लगती थी बाड़ा साब की जुनाक थी वह बहुत बड़ी थी और वह लगती थी तो अफकोस थोड़ा चुकि प्रॉस्थाटिक की थी तो वह थोड़ा प्रॉब्लमेटिक तो होती है शूट करते वाफ बट प्रितिशील एक बहुत अच्छी मे वह हो जायत लेकिन अफना हख जरूर मांगने चाहिए वह हख क्योंकि वह आपका है और हमेशा मांगने चाहिए चुनाओ की तारीक सामने रखर फिर्म नहीं बनाए जैसे मैंने कहा कि अगर किसी को लगता है यह चुनाओ के लिए बनाए तो चुनाओ की तारीक वज़द स वह कौंसे भी रोल भी फीड़ए बात हिंदू-मुसल्मान की यहां नहीं है बाला साब एक प्रकर राष्टवादी थी बाला साब ने अगर कोई यहां के हिंदू-नेता, हिंदू-व्यक्ति भी अगर कोई गलत काम करता था तो बाला साब उसके खिलाफ हमेशा खड़े रह देश सबसे उपर आपने देखा होगा, जय हिन, जय माराष्टा का डेफिनेशन है उनका तो है, वो पचास साल पहले उने बनाया था, कि सबसे उपर देश है, देश नहीं रहेगा तो राज्य नहीं रहेगा, राज्य नहीं रहेगा तो पोलिटिकल पार्टी नहीं रहेग वहां साथ लेके जाएंगे. तबी वे स्क्रीन पे यह हमारी कभी सोच नहीं रही ना विचार धारा रही. बाला साब का हमेशा एक मंत्र रहा जियो और जिने दो. जियो और जिने दो. सबसे पहले मीडिया को नमशकार और यहां उपस्तित हर मीडिया वाले को शुक्रिया की हमारा अब आये है आज. बहुत अच्छा लगा और सवाल उंके साथ तूट पड़े हैं. मजा आया. Thank you for your question. So, मैंने आज तक सिर्फ Girl Next Door के रोल किये हैं. वेरी गर्ली गर्ली जोल. पहनी बार ऐसे हुआ है कि मुझे पता था कि यह रोल ऐसा है, कि यह एक लड़की नहीं यह औरत है. और गड़े परदे पर भी जब आप मुझे देखेंगे, ऐसे लगना चाहिए, मैं हमेशा मैंने जब इस रोल की रिसर्च की शुरवात की, मेरे पास कोई रेफरेंस पॉंट नहीं था, कोई audio-visual रेफरेंस नहीं था, चंद कुछ मीनाताई जी के पिक्चर्स थें, और उसमें वो जो, वो पिक्चर्स मुझे मेरे दादी के अलबम तक ले गए, जहां हम देखते थे कि उस जमाने के ओरते, भले होंगी कुछ 19-20 years, बट उनमें एक अलग मचॉरिटी थी, क्योंकि बहुत कम उम्र में, बच्चे भी हो जाते थे, जॉइंट फैमिली में रहते थे, बहुत रिस्पॉंसमिटीज होते थे, और ऐसे लगता भी नहीं था, कि उन्हें, मतलब देवर सो मचॉर, हमारी जनरेशन के लड़किया इस उमर में, में अभी भी मम्मी मम्मी करती रह जाती है, और मेरा भी यही हाल है, बट मुझे पता था कि यह बहुत मचॉर स्पेस है, और मैंने उसको उस मचॉरिटी को परदे पर लाने की कोशिश की, अपकॉस, प्रोस्थेटिक्स अल्सों हेल्ट, मैं तब छोटी थी तब पापा से जो कहानिया सुनती थी पाया सब ठाकरी जी की, वो इस फिल्म के द्वारा मैं पढ़ते पर देख रही हूँ, आप परदे पर देखेंगे, इस मुवी से रिलेटेड हर एक व्यक्ति ने इतनी महनत की है, और वो काम करते वक्त हर हर यक्ति के मन में ही भावना की की, वी आ दूइं इस पर बातकर ठाकरे, तो उसके वज़े से रिजल्ट बहुत अच्छे आए है, तब 25th को आप देखेंगे, आप आप सब को मुवी बहुत अच्छी लगे, यह को आप दूबत अच्छी में पूफ जिखेंगे, खिल्म बनाने की कलपना उनकी रही, कि हमेशा जब मैं बाला साफ के साथ रहा हूँ, और जब मैं स्टोरी दिखना शूरू किया, पिछे बड़ी क्या आपको जब एक सीन में लिखता था तो उनके पढ़कर सुनाता था जब मैं सुबह जाता था वाप पांद कर आने के बाद में एक घंटा लिखता था पुरी जिन्दगी रही उनके साथ फिर्मी में जब फिर्म लिखना शुरू किया तो एक दो सीन मना कर मैं उनको पढ़कर दिखा दाता हम तो बुद यह ठीक नहीं है उसमें कोई मजा नहीं है आप उसमें और कुछ ज़्यादा बना दिजिए तो ऐसी एक स्टोरी बन गई बाला साब की जिन्दगी की यह सब लोगों ने जैसे पुरूशे ने कहा कि सब की मे कि अठीक चाहे यहाथ कौन्तर ने जुड़े हो तो ठाकरे क्या है तो ठाकरे क्या है ९ह पाला सा भामेशा कहीं जहारा भी ठाकरे थे वर ने की अव्यूशरी ने किमने। तो तो बहुत सारी चीज़े देखी जाती हैं, कहीं ऑवर्डू ना होजाए जाया जाए रखना पड़ता है, क्योंकि आपसे अलग हैं तो डेफिनली आपको बहुत सारी प्रोसेस, बहुत सारी एकसाइजिस करने पड़ती हैं उस उस शक्सित के तरीब आने के लिए पुरा बावेबी का यह बाला साथ ठाक रहे है अरे नेशनल स्कुलो ड्रामा के एक मेरे जूनियर हैं उनसे मराथी में तो देरे-देरे सही होती चेली गहीं उसके बादचेज़े मैं पुब्लिक कर रहा हूं देखने की अभी मुझे इस बाद कुछ गणित मालूमने बच्चे देख लेंगे जिसने बनाया हूं संजय जी आपका भी रोल गया इसमें दिखेगा यह फिल्म बाला साथ ठाकर जी गोपर है लेकिन जहां बाला साथ वहां संजय होता है महाभारत में संजय किस्वा महाभारत बनाई नहीं यह भी अलग महाभारत था किसे बड़ा सवाल है 1995 इंडस्ट्री में एक टेंडनसी है टाइप कास्ट करने की बट मैं उमीद कर रही हूं कि यह जो अभी डिजिटल स्पेस आया है यह डिजिटलाइजेशन के वज़े से बहुत सारी चेंजिस हुई है 2018 में इंडस्ट्री में बहुत चेंजिस देगी एक्टर और स्टार में जो फर्क है वो कम होते जा रहा है एक्टर्स को अपनी मतलब अपना क्रेडित रहा है तो मैं उमीद करती हूं कि इस सारे बदलते हालातों में अपनी दूण के बदलते हैं अच्छी बात है क्योंकि इंडस्ट्री एक ही फॉलमा की फिल्में बनाती है और फिर कुछ एक टेड्रेंड में आता है तो फिर सारी चीजे बही अक्शन तो असे होता है तो इसे होता है तो जहां गोंप्टिशन थे जहां पे इ grieving हैं तो मुझे सब मालूम है कि बदले दौर में घूमें, अच्छे बाते बदलाव इंसान के अंदर अच्छा लगता है, इससे क्या फॉर्स बड़ता है, इंसान बदले अच्छे बाते कर रहे हैं, ये मेरे लिए बहुत बदलाव है, जब भी कोई ऐसा इसे प्रेदार किया जात हैं, कुछ चीज़े आप उनकी आपको एफेक्ट होती है, तो ये लेना देना चलता रहता है, आफकोस करने के बाद कुछ ऐसे ऐसे बदलाव ज़रूर आते हैं, अनकॉंशसली बदलाव ज़रूर आते हैं, इतना कापी है